जी फ्रेंड्स, अगर आप भी परेशान हैं कि आपका WiFi कनेक्ट नहीं हो रहा है तो ये वीडियो स्पेशली आपके लिए है, क्योंकि आज की इस वीडियो में आपको WiFi drivers को डाउनलोड करने का तरीका बताऊंगा। एक ऐसा मेथड जो 100% वर्किंगेबल है ऑल विंडोज़ के लिए। मेरी ये वीडियो देखने के बाद 100% श्योर है कि आपका ये प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा, लेकिन आपने वीडियो के किसी स्टेप को स्किप नहीं करना है, वीडियो को एंड तक देखना है। चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर न्यू व्यूवर्स हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और इस वीडियो को लाइक कर लें। ड्राइवर्स को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपने अपने लैपटॉप या पीसी पर नेट को कनेक्ट करना है। तो पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि आप अपने लैपटॉप या पीसी पे नेट को कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद मैं आपको ड्राइवर्स को डाउनलोड करने का तरीका बताऊंगा कि आप उसको कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले आपने एक डाटा केबल लेनी है। जैसे कि आप देख रहे हैं, मैंने एक यहाँ पे डाटा केबल ली। आपने यहाँ पे अपने लैपटॉप के साथ इसको कनेक्ट कर लेना है। कनेक्ट करने के बाद दूसरी साइड जो है आपने वो मोबाइल के साथ कनेक्ट कर लेनी है। जैसे ही कनेक्ट हो जाएगा, इसके बाद आपने सेटिंग पे जाना है। सेटिंग पे जाने के बाद आपने वायरलेस एंड नेटवर्क्स पे जाना है। इसके बाद आपने यहाँ पे पोर्टेबल हॉटस्पॉट वाले ऑप्शन पे चले जाना है। जैसे ही आप इस पे जाएंगे, यहाँ पे आपको दो ऑप्शन नज़र आ रहे हैं। आपने इन दोनों ऑप्शंस को ऑन कर देना है। जैसे ही आप इन दोनों ऑप्शंस को ऑन करेंगे, मेरे लैपटॉप के आप देख रहे हैं कि वहाँ पे मेरे पास डाटा कनेक्ट हो रहा है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारे पास डाटा कनेक्ट हो चुका है। अब मैं आपको बताऊंगा कि आपने ड्राइवर्स को कैसे डाउनलोड करना है। तो यहाँ पे आपने गूगल क्रोम पे जाना है और यहाँ पे आपने टाइप करना है ड्राइवर पैक सॉल्यूशन। तो यहाँ से पर हमारे पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो आपने यहाँ पहले ही वेबसाइट को ऑन कर लेना है।
इसके बाद हमने इंस्टॉल ऑल रिक्वायर्ड drivers पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारे पास वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया है। अब हम इसको जैसे ही हमारे पास ये डाउनलोड हो जाएगा तो हम इनको इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल करने के बाद हमारे पास कुछ इस तरह की विंडो शो होगी। यहाँ पे हमारे पास एक ऑप्शन नज़र आ रहा है ओपन एक्सपर्ट मोड, आपने इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपके पास लोडिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो मैं आपको बताता चलूँ कि आपने यहाँ पे जल्दी नहीं करनी है, ये लोडिंग कुछ टाइम लेगी, लेकिन आपने इस स्टेप को स्किप नहीं करना है। सब्र के साथ यहाँ पे इजीली इसको कंप्लीट होने देना है। जैसे ही आप न्यू विंडो पे आएंगे तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि हमारे पास ऑप्शन है drivers for this computers. यहाँ पे ये बता रहा है कि हमारे पास इंस्टॉल ऑल सिक्स drivers, हमारे पास इस कंप्यूटर में, इस लैपटॉप में सिक्स drivers missing हैं, जो ये ऑटोमेटिक इसने डिटेक्ट करके हमें बता दिया है। अब हमने कुछ नहीं करना है। अब यहाँ पे देख रहे हैं हमारे पास, अब हम देख सकते हैं यहाँ पे कंप्यूटर के टोटल drivers यहाँ पे पड़े हुए हैं। यहाँ पे हमारे पास पड़ा हुआ है WiFi डिवाइस इंटेल, हमारे पास WiFi का drivers है जो हमारे पास मिसिंग था। तो अगर आपके पास ऐसा drivers है तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली इसने टिक लगाया हुआ है। आपने कुछ नहीं करना है, आपने जैसे इंस्टॉल ऑल जो हमने उसने रिक्वायर्ड दिया हुआ है, आपने जस्ट नीचे चले जाना है और वहाँ जाके आपने इंस्टॉल ऑल पे क्लिक कर देनी है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पे हमारे पास लोडिंग स्टार्ट हो चुकी है। तो इस प्रोसेसिंग में थोड़ा टाइम लगेगा, तो आपने वेट करना है जब तक ये प्रोसेसिंग कंप्लीट नहीं होती। इस प्रोसेसिंग में तीस मिनट से एक घंटा भी लग सकता है। आपने इसको इजीली पूरा होने देना है।
आपने इस प्रोसेसिंग को कंप्लीट होने देना है। तो जैसे ये प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाएगा तो आपके लैपटॉप या पीसी के ऑल प्रॉब्लम जो हैं वो सॉल्व हो जाएंगे। ख़ास तौर पे आपके WiFi का प्रॉब्लम, नेटवर्क का प्रॉब्लम वो सॉल्व हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। तो यहाँ से मैं थोड़ा वीडियो को स्पीड अप करता हूँ, इसको लोडिंग को कंप्लीट करता हूँ, क्योंकि यहाँ पे एक घंटा भी लग सकता है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा स्किप करता हूँ वीडियो को। जी हाँ, जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारे पास ये प्रोसेसिंग कंप्लीट हो चुका है। तो आफ्टर कंप्लीटिंग दिस प्रोसेस, जैसे ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा, आपने अपने लैपटॉप को या पीसी को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। रीस्टार्ट करने के बाद जैसे ही आप अपने लैपटॉप पे आएंगे तो आप देखेंगे कि आपके सारे के सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो चुके हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, यहाँ पे मेरे पास WiFi के जो पहले प्रॉब्लम था अब वो सॉल्व हो चुका है। यहाँ पे इजीली मैं इसको कनेक्ट करके यूज़ कर सकता हूँ। तो आज की इस वीडियो में मैंने सबसे इजी वे बताया है ड्राइवर्स को डाउनलोड करने का। ये बहुत ही आसान तरीका है। इजीली आप अपने लैपटॉप या पीसी के ऑल ड्राइवर्स को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।